आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसी निव कीचन टिप्स लेकर आई हूँ जिससे कीचन के काम भी असान होंगे और खाना भी टेस्टी बनेगा हेलो एवरिवन मैं हूँ अंजना तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को हम मेरी जो फर्स कीचन टिप्स हैं वो डाल को लेकर हैं डाल को हम जिस पानी में सोप करके रखते हैं उस पानी को हम फिंग देते हैं लेकिन जिस पकार से डाल में पोशिक तरत्व होते हैं, इसके पानी में भी पोशिक तरत्व होते हैं, यदि इस पानी को हम प्लांस में डालेंगे, तो प्लांस अच्छे से ग्रोव करेंगे. मेरी जो second kitchen tips है, वो बेलन को लेकर है, बेलन को हम वोश कर लेते हैं, लेकिन कई बार उसी समय हमें चपाती बनानी होती हैं, तो गीले बेलन को हम कितना भी पोँच ले, फिर भी उस पे आटा चिपकता है, और रोटी बेलना मुश्किल लगता है, यदि हम बेलन को low flame पर सुख जाएगा, लेकिन इस पात का ध्यान रखे, कि बेलन flame से थोड़ी दूरी पर रहे, क्योंकि बेलन wooden का होता है, ये चल सकता है, बस हलकी सी flame में ही इसे हमने सुखाना है, अब यदि हम इस से चपाती बेलेंगे, तो चपाती हम easily बेल पाएंगे, और आटा भी बेलन से नहीं चिपकेगा, मेरी जो next kitchen tips है, वो पच्चों की छोटी-छोटी फूख के लिए है, इसमें हम बनाएंगे biscuit sandwich, इसके लिए एक पैन में लेंगे cooking oil, oil के गरम होने पर इसमें डालेंगे jeera, थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे, थोड़ा सा hing powder डालेंगे, और बारिक कर्टा प्यास डालेंगे, प्यास को golden brown होने तक फूनेंगे, इसी में डालेंगे हर image, टेस्ट के coding हर image को कमिया ज्यादा कर सकते हैं, शिमला मिच डालेंगे, इन सब को हम अच्छे से फूनेंगे, हल्दी, लाल मिच पाउडर, और थोड़ा सा डालेंगे अमचूर पाउडर, इन पाउडर को अच्छे से फूनने के बाद इसमें हम डालेंगे उबला हुआ आलू, आलू को भी मसाले के साथ मिक्स करते हुए फूनेंगे, मसाला फूनने के बाद हमने लेने हैं, मैरी कोल्ड बिस्किट, और इस बिस्किट पे हम लगाएंगे टोमेटो कैचप, और दूसरे बिस्किट को पहले वाले बिस्किट के ऊपर रखेंगे, और जो एक्स्टर मसाला है उसे हटा देंगे, इसके बाद हम लेंगे जीरो नमबर की सेव, साइड से इसे सेव से कोट कर लेंगे, और ये बन जाएगा हमारा बहुती टेस्टी बिस्किट सेंडविच, मेर ये जो next kitchen tips है, वो मेथी को लेकर है, मेथी को हमें store करना होता है, तो store करने के लिए मेथी को हम कैसे सुखाएं, ये मैंने धेर सारी मेथी ली है, इसे मैंने साफ करके अच्छे से बोश कर लिया है, मेथी को store करने के लिए हमने जो मेथी लेनी है, वो छोटे और गोल पत्तो वाले लेनी हैं. इन मेंखुश्बू भी अच्छी होती है. मेठी सुखाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक पिल्लो कवर. ये पिल्लो कवर अच्छे से बौश किया हुा होना चाहिए. मेठी को हमने इस बौश कोवर में डाल देना है. मेथी डालने के बाद इसको लोग करेंगे और अब हमें चलना है बोचिंग मशेन के पास इस पिलो कवर को हम स्पिन ड्रायर में डालेंगे और 15 मिनट की टाइमिंग लगाएंगे 15 मिनट के बाद इस पिलो कवर को हम बाहर निकाल लेंगे अब इसमें से मैं मेथी निकाल कर दिखाते हूँ स्पिन ड्रायर में डालने से इसका जो पानी है वो सारा एक्टम से सूख जाएगा और अब यदि इससे हम सुखाएंगे तो ये बहुत कम समय लेगी प्लीज किचन टिप्स अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यहां देखिए मेथी का लगबग सारा पानी सूख चुका है अब मैं मेथी सुखाने के दो मैथट बताऊंगे फर्स्ट मैथट में हम इसे माइक्रोवेव में सुखाएंगे इसके लिए जो माइक्रोवेव की प्लेट है उसे हम निकालेंगे और जो मेथी है मेथी के सारे पत्ते हम इस प्लेट के उपर रखतेंगे इसके बाद इस प्लेट को हम माइक्रोवेव में रखेंगे और पांच मिनट का हम टाइम लगाएंगे बीच में एक बार हम इसे थोड़ा सा पलट देंगे पांच मिनट का टाइम कम्प्लीट होने के बाद इसे हम चेक करेंगे चलिए सबसे पहले हम पलेट को बहा निकाल लेते हैं और ये देखिए पत्ते एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं इस मेथी का हम पाउडर बना कर भी रख सकते हैं या पत्तों को हम ऐसे ही रखना चाहे तो ऐसे भी रख सकते हैं इसका यूज हम लसी में रायते में कर सकते हैं चलिए अब बढ़ते हैं हम दूसरे मैथट की और दूसरे मैथट में हम लेंगे एक बड़ा सा बर्तन इस पर लगाएंगे एक बटर पेपर और मेथी के सारे पत्तों को इस बटर पेपर के उपर फेला देंगे पांच से छे घंटों के लिए इसे हम पंखे की हवा के नीचे रखेंगे छे घंटे के बाद इसे हम चेक करेंगे और ये देखे पत्ते एकदम सूख चुके हैं अब हम इस मेथी को किसी भी एट टाइट कंटेनर में डाल कर स्टोर करके रख सकते हैं और किसी भी रायते में लसी में हम इसका यूज कर सकते हैं कोमेंट करके जूर बताईएगा कि इन सम्में से आपको सबसे अच्छी कीचन टिप्स कौन सी लगी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जूरू करे तो मिलेंगे मेरी नेक्स वीडियो में एक नई रेसिपी और एक नई कीचन टिप्स के साथ किप स्माइलिंग, स्टे हैल्ट